दोस्तों, कटहल सेहत के लिए कई प्रकार से फायदेमंद होता है। कटहल के गुण और इसमें मौजूद पोषक तत्व इसे स्वास्थ्यवर्धक बनाते हैं। दोस्तों, ऐसी बहुत सी साग सब्जियां हैं जिन्हें अधिकांश लोग उतना खाना पसंद नहीं करते हैं, लेकिन हेल्थ बेनिफिट्स के मामले में वो काफ़ी ज़्यादा लाभकारी मानी जाती हैं। इसमें एक नाम कटहल यानी जैकफ्रूट का भी आता है। वैसे इसे एक सब्जी और एक फल दोनों रूपों में खाया जाता है। कच्चे कटहल की सब्जी बनाई जाती है तो वहीं पके हुए कटहल को फल के रूप में खाया जाता है। वैसे कटहल का अचार भी काफी स्वादिष्ट होता है। दोस्तों, इस खास वीडियो में हम आपको बताएंगे कटहल खाने के फायदे के बारे में, तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर वन, जानकर हैरानी होगी कि बढ़ते वजन को नियंत्रित करने में कटहल खाने के फायदे देखे जाते हैं। दरअसल कटहल में फाइबर की मात्रा पाई जाती है और फाइबर का सेवन अतिरिक्त भूख को काबू में लाकर वजन को नियंत्रित करने में मदद करता है। इसके अलावा इसमें कैलोरी की मात्रा भी कम होती है। ऐसे में इसे वेट कंट्रोल डाइट का हिस्सा बनाया जाता है। नंबर टू, रोगों से लड़ने के लिए शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली का मजबूत रहना जरूरी है। ऐसे में इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए आप कटहल का सेवन कर सकते हैं। विषय से जुड़े एक शोध में साफ पता चलता है कि इसमें इम्यून बूस्टिंग प्रॉपर्टी यानी रोग प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत करने वाले तत्व पाए जाते हैं। नंबर थ्री, कटहल के लाभ में रक्त संचार को नियंत्रित करना भी शामिल है। एक शोध में साफ जिक्र मिलता है कि कटहल का सेवन उच्च रक्तचाप को नियंत्रित करने में मदद करता है। वहीं इसमें पोटेशियम पाया जाता है जो उच्च रक्तचाप को कम करने में अहम भूमिका निभाता है। नंबर फोर, मधुमेह यानी डायबिटीज से बचाव के लिए कटहल का सेवन लाभकारी हो सकता है। दरअसल इसमें एंटी डायबिटिक प्रभाव पाया जाता है जो मधुमेह को नियंत्रित व इसके जोखिम को कम करने में मदद करता है। नंबर फाइव, एनीमिया एक घातक बीमारी है जिसमें रक्त के अंदर स्वस्थ लाल रक्त कोशिकाएं यानी रेड ब्लड सेल्स की कमी हो जाती है। इससे शरीर के विभिन्न हिस्सों तक रक्त पर्याप्त ऑक्सीजन ले जाने में असमर्थ हो जाता है। वहीं शरीर में आयरन की कमी की वजह से एनीमिया हो सकता है, क्योंकि आयरन लाल रक्त कोशिकाओं के निर्माण में मददगार होता है। ऐसे में कटहल का सेवन लाभकारी साबित होता है क्योंकि इसमें आयरन की अच्छी मात्रा पाई जाती है। नंबर सिक्स, विषय से जुड़े शोध में साफ जिक्र मिलता है कि कटहल में कुछ खास तत्व पाए जाते हैं जो बोन लॉस को कम करने में मदद करता है। वहीं शोध में जिक्र मिलता है कि कटहल मैग्नीशियम से भरपूर होता है जो शरीर में कैल्शियम के अवशोषण में मदद करता है। इससे हड्डियों की मजबूती में मदद मिलती है और ऑस्टियोपोरोसिस जैसे हड्डी रोग से बचाव होता है। नंबर सेवन, शरीर के पाचन तंत्र को ठीक करने में भी कटहल के लाभ देखे जाते हैं। जैसा कि हमने इससे पहले बताया कि कटहल में फाइबर की मात्रा पाई जाती है और फाइबर का सेवन पाचन के लिए सही माना जाता है। इसके अलावा फाइबर कब्ज जैसी समस्या में भी लाभकारी माना जाता है। नंबर एट, हृदय को स्वस्थ रखने और हृदय संबंधी बीमारियों से बचे रहने के लिए भी कटहल का सेवन फायदेमंद होता है। दरअसल विषय से जुड़े एक रिसर्च पेपर में साफ जिक्र मिलता है कि कटहल का सेवन हृदय रोग से बचाव में मदद करता है। वहीं इसमें पोटेशियम पाया जाता है जो उच्च रक्तचाप को नियंत्रित कर हृदय को स्वस्थ रखने में मदद करता है। नंबर नाइन, कैंसर से बचाव में भी कटहल का सेवन लाभकारी होता है। दरअसल इसमें एंटी कैंसर गुण पाया जाता है जो शरीर में कैंसर कोशिकाओं के बनने व वस के जोखिम को कम करने में मदद करता है। नंबर टेन, जैकफ्रूट में एंटी इन्फ्लेमेटरी यानी सूजन को कम करने वाला प्रभाव पाया जाता है। ऐसे में हम कह सकते हैं इसका सेवन शरीर से जुड़ी सूजन की समस्या में राहत दिलाने में मदद करता है। नंबर इलेवन, कटहल का सेवन आंखों के लिए भी काफी लाभदायक साबित होता है क्योंकि कटहल में विटामिन ए की अच्छी मात्रा पाई जाती है जो आंखों की रोशनी को बनाए रखने के साथ मोतियाबिंद की समस्या से बचाव करने में भी मदद करता है। और लास्ट है नंबर ट्वेल्व, कटहल का सेवन डायबिटीज के मरीजों के लिए काफी फायदेमंद माना जाता है क्योंकि कटहल में एंटीडायबिटिक प्रभाव मौजूद होता है जो शुगर लेवल को नियंत्रित करने में मदद करता है। तो दोस्तों, आशा करता हूं आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको लगता है कि इससे आपकी जानकारी भी बड़ी होगी तो इस तरह के और भी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहिए। तो फ्रेंड्स, वीडियो देखने के लिए और अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अन्य लोगों के साथ भी जरूर शेयर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.